हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो सिलपास की चनल रेसिपीज आज मैं शेर करने वाली हूँ 6-12 मंच बेबी फूड रेसिपी वीडियो अगर आपके लिए थोड़ी से भी यूस्पुल हो तो वीडियो को लाइक, शेर और मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल बटन को भी जरूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचे तो चले बीना देर किये फटा फट शुरू करते हैं मैंने यहाँ पे एक स्वीट पेटाटो लिया है और इसे मैंने पानी से अच्छे से साफ कर लिया है सबसे पहले हम इसके साइट्स कट कर लेंगे और उसके बाद इसे छील के और इसके छील के निकाल लेंगे छीलने के बाद अब हम इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे स्वीट पेटाटो यानि के शकरकन में प्रचूर मात्रा में कैल्शियम, आयरेन, प्रटाशियम, मैगनेशियम और जिंक पाया जाता है इसके अलावा इसमें विटामिन A, विटामिन C, विटामिन K, विटामिन E और विटामिन B1, B6 और B9 प्रचूर मात्रा में पाया जाता है जो की छोटे बच्चों के overall growth and development के लिए काफी ज़रूरी है और इसके अलावा ये विट गेन के लिए भी काफी फायदे मन्द होता है कट करने के बाद इसे हम एक पैन में transfer कर लेंगे और इसमें पानी डालेंगे और अच्छे से साफ कर लेंगे पानी से अच्छे से साफ करने के बाद इसमें हम पानी डालेंगे और इस पैन को हम गैस पे चड़ाएंगे पैन को कवर कर देंगे और शकरकंद को 10 मिनिट के लिए low to medium flame पे boil होने देंगे 10 मिनिट बाद पैन का कवर हटाएंगे और हम शकरकंद को चेक करेंगे आप देख सकते हैं शकरकंद अच्छे से boil हो गया है गैस का flame बंद करेंगे और इसे हलका सा ठंडा होने देंगे और जब यह हलका सा ठंडा हो जाए तब हम इसे एक mashर से अच्छे से mash कर लेंगे इसे अच्छे से mash करके एकदम smooth बना लेना है इसमें कोई भी lumps वगेरा नहीं होना चाहिए अब हम इस sweet potato यानि के शकरकंद के puri को एक bowel में transfer कर लेंगे अब हम इसमें एक छोटा चमच powder milk अड़ करेंगे और अच्छे से mix कर लेंगे और 6-12 month baby के लिए healthy food ready है अगर आप कोई वी food baby को first time introduce कर वा रहे हैं तो हमेशा थोड़े से quantity शे ही शुरुआत करें उसके बाद age के according धिरे-धिरे quantity बढ़ाएं